Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. And students, Magnet Brains पे एजुकेशन मिलती है एकदम फ्री, सिर्फ और सिर्फ आपके ब्राइट फ्यूचर के लिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि दो से तीन वीडियोस के बाद आपसे कोई अमाउंट चार्ज करे, because magnet brains believe करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन एंड वो भी एकदम फ्री। अब हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ साथ आपको मिल सकते हैं high quality content books. And अगर आपको magnet brains के हाई क्वालिटी कंटेंट बुक्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है उसको फिल कीजिए और आप तक आपकी बुक पहुंच जाएगी। सो स्टूडेंट्स, हमने खत्म कर लिया है Chapter 1 recombinant DNA technology और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं Chapter 2, that is protein structure and engineering. So students, protein के बारे में तो हमने अभी तक बहुत सारा कुछ पढ़ा है, क्लास 11th में हमने डिटेल में पढ़ा था। सो, आज के वीडियो में हम सब कुछ समराइज करेंगे कि प्रोटीन का स्ट्रक्चर क्या है, बहुत ही बेसिक्स बातें अबाउट प्रोटीन, क्योंकि जब तक आपको ये बेसिक नहीं पता कि प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, प्रोटीन किससे बना रहता है, प्रोटीन के क्या फंक्शंस होते हैं, प्रोटीन दूसरे में बाउंडिंग कैसे करता है, एवरीथिंग अगर आपको नहीं पता फिर आप उसकी इंजीनियरिंग कैसे पढ़, पढ़ पाओगे, आप प्रोटीन की फिंगरप्रिंटिंग कैसे पढ़ोगे, आप प्रोटीन का कह सकते हो बहुत सारे मैनिपुलेशंस कैसे सीखोगे। सो, इन सब के लिए आपको बेसिक्स पता होना बहुत ज़रूरी है। सो, आज के वीडियो में हम एवरीथिंग, तो आज के वीडियो का नाम ही है welcome to the world of proteins with doctor Muskan. So आज हम स्टार्ट करने वाले हैं प्रोटीन से। सो स्टूडेंट्स, आपको क्या पता है प्रोटीन के बारे में? सो प्रोटीन है क्या? प्रोटीन इतना इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी में कि प्रोटीन हार्मोन से लेके इंसुलिन से लेके डाइजेशन से लेके हेयर, कोलैजन, हमारी बॉडी का मैक्सिमम प्रोटीन जो है वो है कोलैजन। सेल मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी से लेके एंड रुबिस्को, प्लांट्स में रुबिस्को रेस्पिरेशन कराता है। सो ये सब कुछ पॉसिबल है with the help of protein. ये प्रोटीन ही तो है जो ये सब कुछ करा रहा है। तो protein plays a very very important role in our body. अब स्टूडेंट्स, ये जो प्रोटीन है ये बना किससे है? सो, हमने पढ़ा था कि प्रोटीन का जो मोनोमर यूनिट है वो है अमाइनो एसिड्स। तो छोटे छोटे अमाइनो एसिड्स को मिलाकर हम बड़ा सारा प्रोटीन बनाते हैं। अब स्टूडेंट्स, आई बात प्रोटीन के क्लासिफिकेशन की, तो आप प्रोटीन को क्लासिफाई कैसे करोगे? सो प्रोटीन का क्लासिफिकेशन बहुत आसान है, जितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स उतना उसका क्लासिफिकेशन। तो डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्प्लेक्सिटी हमने प्रोटीन का क्लासिफिकेशन क्लासिफाई करा है। सबसे सिंपल प्राइमरी, उससे थोड़ा कॉम्प्लेक्स सेकेंडरी, उससे थोड़ा और कॉम्प्लेक्स टर्शरी और सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स क्वाटरनरी। तो डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्प्लेक्सिटी हमने उसे क्लासिफाई करा है। अब स्टूडेंट सबसे पहले ये देख लेते हैं कि प्रोटीन्स बना किससे है। तो प्रोटीन का मोनोमर क्या है? प्रोटीन हमारे अमाइनो एसिड्स को मिला के बना है।
प्रोटीन किससे बना है? अमाइनो एसिड्स को जब हम जोड़ देते हैं तो बनता है हमारा प्रोटीन। लेकिन ये अमाइनो एसिड जुड़ेंगे कैसे? कभी आपने सोचा, मैम कब से बोले जा रही हैं कि अमाइनो एसिड को जोड़ दो, छोटे छोटे अमाइनो एसिड को साथ लाओ तो प्रोटीन बनेगा, लेकिन ये साथ आएंगे कैसे? सो स्टूडेंट्स, अगर आपको अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर याद है, अगर नहीं याद है तो मैम है, चलो तो अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का था, ठीक है। अमाइनो एसिड का जो स्ट्रक्चर था वो कुछ इस तरीके का था। Is that clear? अब मैंने क्या बोला कि दो अमाइनो एसिड को मिला के बना, तो सेम अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर यहां बना दो। Is that clear? अब स्टूडेंट्स, अब बारी आती है मेरे अमाइनो एसिड्स को जोड़ने की, कि कैसे ये बाउंडिंग करेंगे, कैसे ये इंटरैक्शन करेंगे और कैसे ये प्रोटीन बनाएंगे। सो स्टूडेंट्स, इसमें क्या होगा, पानी को निकालो, वाटर का रिलीज होता है। तो अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे अपना वाटर का रिलीज। तो मैंने यहाँ पे कर दिया वाटर का रिलीज। सो अब जो कंपाउंड मुझे मिलेगा वो कुछ इस तरीके का मिलेगा स्टूडेंट्स। यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, यहाँ पे हमारा C double bond O, C R A, ये रहा मेरा एन एच टू, सिमिलरली ये रहा मेरा आर एच और ये रहा मेरा एन एच टू। सो ये जो बॉन्डिंग हुई इनके बीच में वाटर के रिलीज होने पे, इसको क्या नाम देते हैं, इसको हम कहते हैं पेप्टाइड बॉन्डिंग। सो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे पेप्टाइड बॉन्डिंग। सो प्रोटीन के बीच में जो अमाइनो एसिड्स होते हैं उनके बीच में क्या होती है, पेप्टाइड बॉन्डिंग, और उस पेप्टाइड बॉन्डिंग की वजह से ही वो आपस में जुड़े रहते हैं। जैसे आपको पता है ये जो घर बनते हैं बिना सीमेंट के ही घर कैसे बनेंगे, ये जो आपकी ईंटें होती हैं इनको जोड़ के रखने के लिए सीमेंट चाहिए। उसी तरीके से <clears throat> प्रोटीन को जोड़ के रखने के लिए आपको क्या चाहिए, पेप्टाइड बॉन्डिंग, जो इनको स्ट्रॉन्ग रिजिड बैकबोन देती है। अब स्टूडेंट्स, हमने, <clears throat> हमने ये तो देख लिया कि जो प्रोटीन है ये हो गया पेप्टाइड बॉन्डिंग से, लेकिन पेप्टाइड बॉन्डिंग का नॉमेनक्लेचर कैसे करोगे आप? सो, उसका भी एक ट्रिक है, जल्दी से आ जाओ। सो, ट्रिक ये है कि आपको पेप्टाइड बॉन्डिंग के अकॉर्डिंग अगर नॉमेनक्लेचर करना है तो अमाइनो एसिड्स काउंट करो। ट्रिक क्या है, काउंट <coughs> Count amino acids. So आज की इंपॉर्टेंट ट्रिक है कि अगर प्रोटीन का नॉमेनक्लेचर करना हो तो क्या काउंट करेंगे हम? अमाइनो एसिड्स। अब देखो यहाँ पे कितने अमाइनो एसिड्स हैं, यहाँ पे कितने अमाइनो एसिड्स हैं? दो। तो इसलिए जब भी कोई दो चीज होती है तो हम क्या लिखते हैं? डाई। अब दो अमाइनो एसिड है तो इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्डिंग कितनी होगी? एक। तो ये क्या हुआ मेरा? डाई पेप्टाइड प्रोटीन। अब स्टूडेंट्स अगर मैं आपको यहां लिखूं ट्राईपेप्टाइड, यहां मैं लिखूं ट्राईपेप्टाइड, तो मैंने क्या बोला? ट्रिक क्या है? काउंट अमाइनो एसिड्स। तो ट्राई, तो ट्राई का मतलब तीन अमाइनो एसिड्स। तो यहां पे बना दो एक, दो, तीन। अब इनके बीच में <clears throat> पेप्टाइड बॉन्डिंग कैसी होगी? दो। तो बना दो। <clears throat> तो ये रही मेरी पेप्टाइड बॉन्डिंग। अगर इस तरह मैं क्वाड्रीपेप्टाइड, पेंटापेप्टाइड, हेक्सापेप्टाइड, ऑक्टापेप्टाइड लिखती जाऊं तो आपको क्या काउंट करना है? अमाइनो एसिड्स। एंड then आप उनके बीच में पेप्टाइड बॉन्डिंग बना दोगे। सो सिंपल ट्रिक है, अगर डाई है तो दो पेप्टाइड बॉन्ड, ट्राई है तो जल्दी बताओ, अ, ड-, अ, डाई है तो एक पेप्टाइड बॉन्ड, अ, ट्राई है तो दो पेप्टाइड बॉन्ड। अगर पेंटापेप्टाइड है, अगर पेंटापेप्टाइड है तो कितनी होंगी? चार पेप्टाइड बॉन्ड्स। कितना आसान है, एक काम करते जाओ। Is that clear? और पेंटापेप्टाइड में अमाइनो एसिड्स कितने होंगे? पांच। मैंने क्या बोला? काउंट दी अमाइनो एसिड्स। तो यहां पे लिख दो, ये रहे मेरे पांच अमाइनो एसिड्स। और इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड कितनी हुई? एक, दो, तीन, चार। Is that clear? सो कितनी आसान ट्रिक है। तो आज ये ट्रिक तो आपको घर ले जानी है अपने साथ। क्या कि प्रोटीन का नॉमेनक्लेचर करेंगे हम अमाइनो एसिड्स काउंट करके, एंड then एक कम उसका हो जाएगा पेप्टाइड बॉन्डिंग। अगर डाई है तो एक पेप्टाइड बॉन्ड, ट्राई है तो दो पेप्टाइड बॉन्ड, पेंटा है तो चार पेप्टाइड बॉन्ड। अगर हेक्सा है, जल्दी से बताओ, क्वेश्चन अगर आता है हेक्सापेप्टाइड, अगर हेक्सापेप्टाइड है तो कितने अमाइनो एसिड्स होंगे? तो जल्दी से ट्रिक याद करो। ट्रिक है to count the amino acid. Hexa है मतलब सिक्स, तो यहां पे कितने होंगे? Six amino acids.
तो बना लो सिक्स अमाइनो एसिड्स और उनके बीच में पेप्टाइड बॉन्डिंग कितनी होगी? एक कम, तो क्या हुआ? पांच। अब यहां पे हो गई एक दो तीन चार पांच peptide bonding. Is that clear? So ये तो हुआ अबाउट दी नॉमेनक्लेचर। अब स्टूडेंट्स प्रोटीन का क्लासिफिकेशन। सो, मैंने आपको बताया कि प्रोटीन का क्लासिफिकेशन जो रहता है, प्रोटीन का जो क्लासिफिकेशन रहता है वो डिपेंड होता है depending upon its complexity. So depend किससे करता है? कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ protein structure. तो डिपेंड करता है उसका स्ट्रक्चर जितना कॉम्प्लेक्स हो उतना ही उसकी क्लासिफिकेशन होगी। तो प्रोटीन का क्लासिफिकेशन कुछ इस तरीके का है। ये हो गए हमारे प्राइमरी, फिर आते हैं हमारे सेकेंडरी, फिर आते हैं हमारे टर्शरी और फिर आते हैं हमारे quaternary. Is that clear? So हमने प्रोटीन का क्लासिफिकेशन पढ़ लिया, primary, secondary, tertiary and quaternary. अब स्टूडेंट्स प्राइमरी वाले जो रहते हैं वो कैसे रहते हैं? एकदम साधारण, सीधे से, बिल्कुल सादी लाइफ जीने वाले लोग, मतलब लीनियर फैशन। तो इसमें जो प्रोटीन का स्ट्रक्चर होगा वो कैसा होगा? एकदम लीनियरली अरेंज्ड होगा। मतलब कैसा होगा? ये रहा मेरा एक अमाइनो एसिड, ये रहा मेरा दूसरा अमाइनो एसिड, ये रहा मेरा तीसरा अमाइनो एसिड, और इनके बीच में अपनी वही पुरानी पेप्टाइड बॉन्ड और सीधे सीधे चले जा रहे हैं। कुछ ऊपर नीचे उतार चढ़ाव फैशनेबल टाइप का कुछ नहीं है, सिंपल साधारण से लोग हैं, सीधे से जाते हैं, सीधे से घर वापस आते हैं। तो ये क्या हो गए मेरे लीनियर फैशन में अरेंज रहते हैं इनके अमाइनो एसिड, और सिमिलरली इनके बीच में सिंपल पेप्टाइड बॉन्डिंग रहेगी। अब आते हैं सेकेंडरी। अब ये हो गए थोड़े अपडेटेड, ठीक है, ये हो गए थोड़े अपडेटेड। अब इन्होंने क्या अपडेट करा? इन्होंने कहा कि नहीं, हम लीनियर फैशन में नहीं रहेंगे, हम थोड़ा आगे पीछे आगे पीछे रहेंगे। तो इन्होंने क्या करा, ये रहे एक, ये रहा दो, ये रहे तीसरे, ये रहे चौथे, ये रहे पांचवे। तो अमाइनो एसिड ने थोड़ा स्पेशियल अरेंजमेंट ले लिया। कैसा अरेंजमेंट ले लिया? Spatial arrangement. तो ये रही इनके बीच में peptide bonding. So amino acid ने कैसा अरेंजमेंट ले लिया? थोड़ा स्पेशियल का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, एक प्लेन से थोड़े अलग हो गए। यहाँ पे एक ही प्लेन है, सीधे सीधे चले जा रहे हैं। यहाँ पे उन्होंने अपने थोड़े प्लेन्स चेंज कर दिए, एक आगे एक पीछे, एक आगे पीछे, आगे पीछे, लेकिन चेन एक ही है, एक ही चेन ने थोड़े से टर्न्स ले लिए। Is that clear?
अब बारी आती है टर्शरी। अब टर्शरी वाले तो ठहरे हमारे बहुत ही अपडेटेड लोग, उन्होंने कहा कि नहीं यार हमें तो कुछ और नया करना है, तो उन्होंने क्या करा, दो हेलिक्स ले लिए। तो यहाँ पे क्या हुए, दो हेलिक्स हमारे कह सकते हो दो चेन्स आ गई अमाइनो एसिड की। अब जब टर्शरी हुआ तो क्या नया हुआ, इसमें हो गया थ्री डी अरेंजमेंट। तो जैसे ही हम टर्शरी सुनेंगे, जैसे ही हमें टर्शरी वर्ड याद आएगा, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में <coughs> क्या आना चाहिए, थ्री डी अरेंजमेंट। सो टर्शरी वालों का होता है थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट। अब इन्होंने दो हेलिक्स को जोड़ के कॉइल कर दिया बढ़िया तरीके से। Is that clear? सो जैसे ही टर्शरी हमारे दिमाग में आएगा, टर्शरी हम थ्री डी को कनेक्ट करेंगे। अब आते हैं क्वाटरनरी। तो भैया ये तो आउट ऑफ द वर्ल्ड, इन्होंने तो इतनी कॉम्प्लेक्सिटी कर दी कि ये आपस में ही कंफ्यूज हो गए। इन्होंने इतनी कॉम्प्लेक्सिटी कर दी कि ये आपस में ही कंफ्यूज हो गए। ये तो इतने कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। Is that clear? सो हमने देखा प्राइमरी में कैसे अरेंज रहते हैं अमाइनो एसिड, लीनियर फैशन में। सेकेंडरी में कैसे अरेंज रहते हैं, थोड़ा स्पेशियल अरेंजमेंट कर लेते हैं, थोड़ा प्लेन चेंज कर लेते हैं। टर्शरी में उन्होंने हेलिक्स ही कर दिया, कॉइल ही कर दिया, अपने आप को थ्री डी अरेंजमेंट दे दिया। और क्वाटरनरी वाले ने तो पूछो ही मत, इतने ही कॉम्प्लेक्स हो गए कि आपस में ही कंफ्यूज हो गए वो। Is that clear? तो चलो इतना आपको क्लियर होना चाहिए। अब थोड़ी थ्योरी देख लेते हैं। Now, proteins are polymers of levo-amino acids. The structure of protein is rather complex. Protein का स्ट्रक्चर बहुत कॉम्प्लेक्स है, लेकिन सिर्फ किताबों में, क्योंकि अगर आप मुस्कान मैम का लेक्चर देख रहे हो तो कॉम्प्लेक्स चीजें भी सिंपल हो जाती हैं। तो प्रोटीन का स्ट्रक्चर वैसे तो कॉम्प्लेक्स है, लेकिन इस वीडियो के बाद कॉम्प्लेक्स नहीं रहेगा फॉर you, ठीक है। Now which can be divided into four organisation. तो हमने देखा कि प्रोटीन का जो स्ट्रक्चर है वो चार चीजों में हमने डिवाइड करा था। प्राइमरी हमने कहा था ये एक लीनियर फैशन में अमाइनो एसिड है और इनके जो बैकबोन है वो पेप्टाइड बॉन्डिंग है। तो ये सिंपल साधारण से लोग हैं, इनके ये रहे मेरे अमाइनो एसिड, ये रहे मेरे अमाइनो एसिड, और इनके बीच में साधारण सी एकदम पेप्टाइड बॉन्डिंग है। Is that clear? अब आते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स पे। तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स जो थे इन्होंने क्या करा, थोड़ा स्पेशियल अरेंजमेंट ले लिया, थोड़ी प्लेन्स बदल दी कि नहीं यार कुछ तो नया करना है। तो उन्होंने क्या करा, अपना स्पेशियल अरेंजमेंट कर दिया, थोड़ी प्लेन्स का चेंज कर दिया।
और बॉन्ड्स तो वही है हमारी, बॉन्ड्स तो वही है हमारी पेप्टाइड बॉन्ड, जस्ट दैट उन्होंने थोड़ा अरेंजमेंट अपना चेंज कर दिया, आगे पीछे कर दिया, और इसलिए उन्हें हम सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स कहते हैं। ठीक है, अब आते हैं अपने टर्शरी वालों पे। तो उन्होंने तो भैया थ्री डायमेंशनल का कंसेप्ट लिया है वो कि नहीं यार कुछ और बेहतर करेंगे, तो थ्री डायमेंशनल जो रहते हैं वो होते हैं हमारे टर्शरी। अब क्वाटरनरी तो as I told you the most complex one. So some of the proteins are composed of two और मोर पॉलीमर्स। अब उन्होंने कहा नहीं दो से संतुष्टि नहीं होगी भैया, चार पांच ले आओ आप तो, ठीक है। Refer to as its sub units, जितने भी ज्यादा ऐड होंगे वो उनको हम सब यूनिट्स के नाम से रेफर करते हैं। Now the spatial arrangement of the these sub units are known as quaternary structure. तो जैसे कि हमें पता ही है हीमोग्लोबिन सबसे प्यारा example of quaternary structure is haemoglobin. अब हीमोग्लोबिन का जो स्ट्रक्चर रहता है वो कुछ इस तरीके से रहता है। ये रहे चार आयरन, ठीक है, ये रहे चार आयरन के मॉलिक्यूल। अब इसी चार आयरन के मॉलिक्यूल के साथ अटैच रहते हैं मेरे ऑक्सीजन, तो ये रहे मेरे ऑक्सीजन। लेकिन हर आयरन पे, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, हर आयरन पे एक चेन अटैच रहती है और वो चेन किससे बनी है? अमाइनो एसिड से। तो ये रहे मेरे amino acid one, amino acid two, amino acid three. Similarly amino acid one, amino acid two, amino acid three, amino acid four. Similarly amino acid one, amino acid two, amino acid three and amino acid four. So हर आयरन के मॉलिक्यूल पे अमाइनो एसिड की चेन रहती है, जिसको हम क्या कहते हैं? Alpha one, alpha two, beta one and beta two. Is that clear? So ये स्ट्रक्चर जहां पे आपने दो से चार पेप्टाइड लिंकेज कर दिए, दो से चार चेन्स ले आए आप, एंड इसको आप क्या कहते हो? द मोस्ट कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, जिसको हम क्वाटरनरी स्ट्रक्चर भी कहते हैं। Is that clear? So haemoglobin का एग्जाम्पल हम नहीं भूलेंगे। चलो नाउ एक डायग्राम से मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूं। देखो ये रहे मेरे प्राइमरी, मैंने क्या बताया? अब देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो प्राइमरी स्ट्रक्चर का पहला वाला अमाइनो एसिड रहता है, ये सबसे पहला और ये सबसे आखिरी, ठीक है, ये सबसे पहला और ये सबसे आखिरी, जो सबसे पहला वाला रहता है उसको हम कहते हैं एन टर्मिनल। क्या कहते हैं? N terminal. और जो सबसे आखिरी वाला होता है उसको कहते हैं हम सी टर्मिनल। क्या कहते हैं? C terminal. और point to be noted, a very important point, कि कभी भी पहला वाला अमाइनो एसिड और आखिरी अमाइनो एसिड लिंकेज का हिस्सा रहता ही नहीं है, वो हमेशा बिजी रहते हैं, वो कभी भी लिंकेज नहीं करेंगे। और पहले वाले के बाद जो दूसरे से होंगे वहां से स्टार्ट होगी आपकी पेप्टाइड बॉन्डिंग। अब देखो ये रही मेरी ये रहा दूसरा, ये रहा चौथा। सिंपल साधारण से लोग पेप्टाइड बॉन्डिंग चली जा रही है। अब आते हैं हमारे सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स में। तो स्टूडेंट सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स में इनके बीच में क्या होगी? Hydrogen bonding. क्या होगी इनके बीच में? Hydrogen bonding. देखो इन्होंने अपना स्ट्रक्चर चेंज कर दिया ना, इन्होंने एक ने एक रहा आगे, एक रहा पीछे, फिर एक आगे, फिर एक पीछे, तो ऐसे करते करते क्या हुआ, एक स्पेशियल स्ट्रक्चर बन गया। अब यही आ जाओ टर्शरी पे, तो यहाँ पे इन्होंने साथ ही में ही कॉइल कर दिया, और इनकी तो बात ही मत पूछो, ये तो कुछ ज्यादा ही कॉम्प्लेक्स हो गए, तो ये हो गए हमारे quaternary structure. Is that clear? चलो ये एन टर्मिनल और सी टर्मिनल वाले पॉइंट्स हम नहीं भूलेंगे। Is that clear? So primary structure of जो प्रोटीन है वो मैंने आपको क्या बताया, एन टर्मिनल पे कहाँ रहेगा मेरा पहला अमाइनो एसिड, और सी टर्मिनल पे क्या रहेगा मेरा आखिरी amino acid. Is that clear? So N terminal पे मेरा पहला अमाइनो एसिड और फर्स्ट, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ first amino acid, and C terminal पे रहेगा मेरा लास्ट अमाइनो एसिड। और ये जो प्राइमरी स्ट्रक्चर की चेन रहती है वो कैसी रहेगी, वो एक लीनियर चेन होगी, और इसके बीच में जो बॉन्डिंग होगी वो कैसी होगी, peptide bonding. Is that clear? So ये रहा मेरा सिंपल प्राइमरी स्ट्रक्चर का diagram. N terminal C terminal नहीं भूलना है, very important. Now, the peptide bond. The amino acids are held together in a protein by covalent peptide bonds or linkages. Amino acid एक दूसरे से जुड़े ही इन पेप्टाइड बॉन्डिंग की वजह से रहते हैं। Now, these bonds are rather strong. ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स रहती हैं, तभी तो ये लीनियर स्ट्रक्चर को रिजिडिटी प्रोवाइड करती है। उसका स्ट्रक्चर मेंटेन करने के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो है सीमेंट। और सीमेंट क्या है यहाँ पे? Peptide bonds. Is that clear? दो ईंटें अपनी जगह पे रह क्यों पाती हैं? Because cement ने उन्हें आपस में जोड़ के रखा है। उसी तरीके से यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड्स ने प्रोटीन को आपस में जोड़ के रखा है। चलो, these bonds are rather strong and serve as a cementing material between the individual amino acids. अब ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रहती हैं और एक दोनों की कनेक्टिविटी बना के रखती हैं। नाउ हमने पेप्टाइड बॉन्डिंग्स तो पढ़ी ली, कैसा होता है, when the amino acids combined with the two carboxyl group of amino acid peptide bonds. अब यहाँ पे डायग्राम है, ये रहा मेरा एक अमाइनो एसिड, ये रहा मेरा दूसरा, और क्या रिलीज हुआ मेरा हाइड्रो, अ, कह सकते हो वाटर H2O, और साथ में क्या बना, ये बना मेरा डाइपेप्टाइड का स्ट्रक्चर। अब डाइपेप्टाइड, मैंने क्या बोला डाई, तो डाई क्या होगा, अमाइनो एसिड्स। तो यहाँ पे कितने अमाइनो एसिड्स होंगे? दो। और इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्डिंग कितनी होगी? एक। Is that clear? इस इमेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, it will be very easy for you to understand, क्योंकि ये बहुत जरूरी है समझना प्रोटीन इंजीनियरिंग के लिए। तो इसको ध्यान रखना is the most important point of today's lecture. Is that clear? चलो नाउ सेकेंडरी स्ट्रक्चर जो रहता है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर जो रहता है वो अगेन तीन चीजों में डिवाइडेड रहता है। मतलब मैम कि सेकेंडरी स्ट्रक्चर को हम फर्दर तीन चीजों में डिवाइड कर सकते हैं। क्या? ये होते हैं हमारे अल्फा हेलिक्स, ये होते हैं हमारे अल्फा हेलिक्स, ये होते हैं हमारे बीटा प्लीटेड, और ये होते हैं हमारे कोलेजन मैट्रिक्स। क्या होते हैं? Collagen matrix. Is that clear कि सेकेंडरी स्ट्रक्चर को हम अगेन तीन चीजों में डिवाइड कर सकते हैं। अब स्टूडेंट्स अल्फा हेलिक्स जो रहते हैं वो एक सिंपल से हेलिकल फॉर्म में रहते हैं और इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहती है, ठीक है। तो आप अभी एक ही हेलिक्स में हो, आपने एक ही हेलिक्स के अंदर बॉन्डिंग करी है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यहाँ पे अल्फा हेलिक्स में आप दो, अ, पेप्टाइड बॉन्ड्स नहीं, दो पेप्टाइड, अ, कह सकते हो क्रॉस लिंक्स नहीं ला रहे हो, एक ही चेन है, यहाँ पे एक ही चेन है और इसके बीच में बॉन्डिंग हो रही है। वेयर एज जो बीटा प्लीटेड रहते हैं इनके बीच में दो चेन्स आ जाती हैं, या इनको ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये रहा मेरा एक अमाइनो एसिड का चेन, ये रहा मेरे दूसरे अमाइनो एसिड का चेन। तो यहाँ पे इनके बीच में आपस में तो बॉन्डिंग हो रही है, देखो ये, ये जो चेन वन है, ये जो चेन टू है, इनके बीच में आपस में बॉन्डिंग हो रही है, लेकिन साथ ही साथ एक दूसरे के साथ भी क्रॉस लिंक बनाए हुए हैं। कितने चालाक लोग हैं कि आपस में तो दोस्ती करी हुई है, साथ ही साथ दूसरी चेन से भी दोस्ती करी हुई है, तो इसलिए इनको कहते हैं हम बीटा प्लीटेड। और कोलैजन तो भैया अ वेरी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, ठीक है, तो कुछ ऐसा हेलिकल कॉइल सा रहता है वो। सबसे मोस्ट अबंडेंट जो मैंने आपको बताया प्रोटीन हमारी बॉडी में कौन सा है? कोलैजन। तो collagen is the most abundant protein present in our body. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे जो आपको पॉइंट याद रखना है वो ये है कि अल्फा हेलिक्स के बीच में जो पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड्स होती हैं वो कैसी होती हैं। हमने देखा था कि जब भी कोई कंपटीशन होता है, अगर स्कूल के अंदर ही होता है तो उसको क्या कहते हैं हम, इंट्रा लेवल कंपटीशन, और जब भी दूसरे स्कूल्स के साथ होता है तो उसको हम कहते हैं इंटर लेवल कंपटीशन। उसी तरीके से अगर आप एक ही चेन के अंदर बॉन्डिंग कर रहे हो तो कैसी होगी, इंट्रा पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग। तो यहाँ पे होती है इंट्रा Intra polypeptide bonding. और अगर आप दो चेन के साथ बॉन्डिंग कर रहे हो तो कैसी होगी? इंटर पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग। तो यहाँ पे होती है इंटर पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग। और कोलेजन मैट्रिक्स में तो आपस में ही बहुत सारी बॉन्डिंग होगी। अब स्टूडेंट्स ये चीज आपको याद रखनी है। अब इनके बीच में दो बॉन्डिंग होगी, कौन सी होगी? एक तो हाइड्रोजन बॉन्ड रहेगी और दूसरी रहेगी peptide bond. Is that clear? तो ये भी नहीं भूलेंगे। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में दो बॉन्डिंग्स होती हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी एंड पेप्टाइड बॉन्डिंग भी। अब अल्फा हेलिक्स में होगी इंट्रा पॉलीपेप्टाइड, बीटा प्लीटेड में होगी inter polypeptide. Is that clear? चलो, alpha helix is the most common spiral, simple सा स्पाइरल स्ट्रक्चर है। It has a rigid arrangement of polypeptide. हमने पढ़ा था इनके बीच में क्या होगा, इनके बीच में एक ही चेन के अंदर पेप्टाइड बॉन्डिंग होगी। The alpha helix is tightly packed coiled structure with amino acid side chains extending outward from the central axis. और ये क्या होते हैं? ऐसे amino acid 1, amino acid 2, amino acid 3, amino acid 4, ऐसे आउटवर्डली प्लेस स्ट्रक्चर्स रहते हैं। Now the alpha helix is stabilized by extensive hydrogen bonding. ठीक है, so they are stabilized by extensive hydrogen bondings. Extensive hydrogen bonding. Now it is formed between hydrogen atoms attached to the peptide and NO atom attached to the peptide C. तो मैंने आपको क्या बताया, N terminal से स्टार्ट होते हैं till the C terminal. Now the hydrogen bonds are individually weak but collectively they are strong. अगर एक एक ऐसे हाइड्रोजन बॉन्ड को देखोगे तो they are weak but together they are strong. एकता में अनेकता। Is that clear? चलो, now all the peptide bonds except the first and the last partic-, does not participate in hydrogen bonding. मैंने आपको बताया एन टर्मिनल वाला amino acid and C terminal वाला अमाइनो एसिड लिंकेज में पार्ट नहीं लेता। Alpha helix is a stable conformation formed spontaneous with the lowest energy. सबसे मिनिमल एनर्जी से ये फॉर्म हो जाते हैं। अब आते हैं बीटा प्लीटेड पे। सो बीटा प्लीटेड जो रहते हैं they are composed of two और मोर कॉइल्स। अब मैंने आपको क्या बताया कि यहाँ पे आपस में तो बॉन्डिंग हो रही है, ये ए, ये रहा मेरी एक चेन, ठीक है, ये रही मेरी एक चेन और ये रही मेरी दूसरी चेन, ठीक है। So this is chain number 1, this is chain number 2। अब इन दोनों चेनों में आपस में तो बॉन्डिंग हो रही है, इनके बीच में आपस में तो पेप्टाइड बॉन्डिंग हो रही है। देखो ये रही पेप्टाइड बॉन्डिंग, ठीक है, आपस में पेप्टाइड बॉन्डिंग हो रही है, लेकिन एक दूसरे के साथ भी पेप्टाइड बॉन्डिंग कर रहे हैं। जस्ट लाइक दिस, देखो आपस में इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्डिंग है, साथ ही साथ दूसरे चेन के साथ भी पेप्टाइड बॉन्डिंग है। तो इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं beta pleated structure. Is that clear? चलो अब देख लो, यहाँ पे एग्जाम्पल है, ये रहे मेरी अल्फा हेलिक्स, एक ही स्ट्रक्चर के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, देखो एक ही स्ट्रक्चर के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। वेयर एज यहाँ पे आपस में ये एक चेन है, ये दूसरी चेन है, इन दोनों इन, अ, चेन दोनों चेन में सेपरेटली बॉन्डिंग हो रही है, लेकिन एक दूसरे के साथ भी इंटर पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग हो रही है। यहाँ पे कैसी हो रही है? इंट्रा पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग, यहाँ पे हो रही है इंट्रा पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग, और यहाँ पे कैसी हो रही है? इंटर पॉलीपेप्टाइड बॉन्डिंग। तो ये रही मेरी inter polypeptide bonding. Is that clear? चलो नाउ टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ जो प्रोटीन रहता है वहां पे आपको बस एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि इनके बीच में क्या होगा, इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स तो रहेंगी, इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड्स भी रहेंगी, लेकिन हाइड्रोजन एंड पेप्टाइड बॉन्ड के साथ साथ इनके बीच में होती हैं कोवैलेंट बॉन्ड्स, इनके बीच में होती हैं आयोनिक बॉन्ड्स, इनके बीच में होती है वैंडर वॉल बॉन्ड्स, इनके बीच में होती है डाइसल्फाइड बॉन्ड्स। तो ये सारी बॉन्ड्स भी प्रेजेंट रहती हैं टर्शरी स्ट्रक्चर में। सो, आपको याद रखना है कि टर्शरी स्ट्रक्चर में इतनी सारी बॉन्ड्स प्रेजेंट रहती है और कैसा रहता है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर आपको मिलेगा। चलो तो, अ, थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट रहता है कहाँ पे, टर्शरी स्ट्रक्चर में। नाउ बॉन्ड्स कौन कौन सी प्रेजेंट रहती हैं, hydrogen bond, disulphide bond, ionic bond, hydrophobic interactions, van der Waals forces and बहुत सारी और भी बॉन्ड्स प्रेजेंट रहती हैं। सो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर तो सुपर कॉइल्ड स्ट्रक्चर रहता है, यहाँ पे मोनोमेरिक एक से दो, एक से ज्यादा दो चेन्स अटैच रहती हैं, और जैसे मैंने आपको हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर बताया, that is an example of quaternary structure. जैसे आयरन के साथ साथ, अ, अमाइनो एसिड की alpha one, alpha two, beta one, beta two chains भी अटैच थी, साथ ही ऑक्सीजन भी था, क्योंकि, अ, हमारे हीमोग्लोबिन का काम क्या है, so haemoglobin is the major oxygen carrier in our body, so oxygen तो होना जरूरी है। लेकिन यहाँ पे चार अमाइनो एसिड की चेन्स अटैच्ड हैं आयरन के साथ, तो ये कैसा हुआ, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर।
अब स्टूडेंट्स प्रोटीन के फंक्शंस का भी एक ओवरव्यू ले लेते हैं। ना प्रोटीन हमारी बॉडी में हॉर्मोन्स का काम करता है, इंसुलिन, ग्रोथ हार्मोन, प्रोलैक्टिन सब प्रोटीन है। ना प्रोटीन मसल है, मसल में एक्टिन मायोसिन है, हेयर का केराटिन है, कनेक्टिव टिश्यू का मोस्ट अबंडेंट कोलेजन है। नाउ प्रोटीन हेल्प करता है ट्रांसपोर्ट में, इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम करवाता है हमारे रेस्पिरेशंस में, सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन किनेसिन कराता है, ऑक्सीजन कराता है जो हमें पता है हीमोग्लोबिन। उसके बाद ये एंजाइम का हेल्प करता है डाइजेशन में पेप्सिन, देन फोटोसिंथेसिस में प्लांट्स में रुबिस्को। सो इतने सारे प्रोटीन्स के यूजेस हैं हमारी बॉडी में, इसलिए प्रोटीन के बारे में बेसिक्स पता होना बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट्स, बिकॉज वो बहुत इंपॉर्टेंट मेजर रोल है हमारी बॉडी का। चलो अब लास्ट देख लेते हैं प्रोटीन का classification. Simple, conjugative, derived. Simple होते हैं globular protein, scleroprotein. Now simple में ग्लोब्यूलर में आते हैं albumins, globins, glutens, prolamins, histones, globins. Now scleroproteins में आते हैं कोलेजन, इलास्टिन्स, केराटिन्स। कॉन्जुगेटेड में आते हैं nucleoproteins, glycoproteins, mucoproteins, lipoproteins, phosphoproteins, chromoproteins and metalloproteins, जो इम्यूनिटी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। नाउ डिराइव्ड में होते हैं प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी में आते हैं conjugated proteins, proteins, metaproteins and secondary में आते हैं proteases, peptones, polypeptides and peptides. इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इन सब के बारे में आपको पता होना बहुत जरूरी है। Is that clear? Now with this we have come to an end to the world of proteins with Doctor Muskan. अगर आपको कोई भी डाउट हो so let me know, I will clear your doubt. Magnet Brains पे एडुकेशन मिलती है एकदम फ्री, सिर्फ और सिर्फ आपके ब्राइट फ्यूचर के लिए। एंड स्टूडेंट्स अगर आपको ई बुक्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो फॉर्म है उसको फिल कीजिए, आप तक आपकी बुक पहुंच जाएगी। Thank you so much, happy learning and stay tuned.